नमस्कार दोस्तों मैं देवांश सौरब आपको अपने चैनल लाइफ और डिविनिटी पर स्वागत करता हूँ आज हम एक बेहत खास विशय पर चर्चा करेंगे कैसे आप तुरंत अपना सिबिल या क्रेडिट स्कोर सुधार सकते हैं अगर आप अपने फाइनेंशल फ्यूचर को बेहतर बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें जैसे हमें अपने स्पिरिच्वल लाइफ को सुधारने की आवश्यक्ता होती है वैसे ही एक स्ट्रॉंग फाइनेंशल लाइफ भी बेहत जरूरी है इसी जागरूपता को फैलाने के लिए मैं लाइफ और डिविनिटी पर ऐसे ही महत्वपूर्ण विश्यों पर वीडियो लेकर आता हूँ अगर आप अपनी लाइफ में फाइनेशल और स्पिरिच्वल बैलन्स चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं ताकि हमारे सारे नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे क्या आप जानते हैं कि एक अच्छा सिबिल या क्रेडिट स्कोर सिर्फ एक नमबर नहीं बलकि आपकी आर्थिक मजबूती का प्रतीक होता है और आज मैं आपको बताऊंगा कि इस स्कोर को कैसे बरहा सकते हैं वो भी तुरंत सोचिए अगर आपको आपके सपनों का घर चाहिए एक कार चाहिए या कोई और बड़ी चीज तो एक अच्छा सिबिल या क्रेडिट स्कोर आपकी मदद कर सकता है कभी सोचा है कि सिर्फ एक नंबर आपकी लाइफ को बदल सकता है क्या आप जानते हैं कि बेहतर क्रेडिट स्कोर से आपको कम ब्याजदर पर लोन मिल सकता है अगर आपकी स्कोर सही नहीं है तो अभी इसे सुधारने का समय है बस कुछ आसान टिप्स से दोस्तों जैसे एक स्वस्थ जीवन के लिए हमें मानसिक और आध्यात्मिक मजबूती की जरूरत होती है वैसे ही एक खुशहाल वित्तिय जीवन के लिए हमें सिबिल या क्रेडिट स्कोर की आवशकता होती है और इसी कारण हम यहां लाइफ और डिविनिटी पर आपके साथ वित्तिय जानकारी भी साज़ा करते हैं ताकि आप एक बहतर जीवन जी सकें अब सोचिए आपको आपके सपनों का घर लेना है या एक गाड़ी और बैंक आपकी क्रेडिट रिपोर्ट देखकर आपको रिजेक्ट कर दें कितना निराशा जनक होता है है ना एक अच्छा सिबल या क्रेडिट सकोर वो कुंजी है जो आपके लिए आर्थिक अफसरों के दरवाजे खोलता है और जिनका सकोर अच्छा नहीं होता उन्हें लोन मिलना मुश्किल हो जाता है या उन्हें बहुत ज्यादा ब्याज देना पड़ता है मान लीजिए आपका एक दोस्त है राहुल राहुल का क्रेडिट सकोर 800 है जबकि किसी और का सिर्फ 600 है दोनों ने एक ही बैंक से 10 लाग का होम लोन लेने की कोशिश की बैंक ने राहुल को कम ब्याज दर पर लोन दे दिया लेकिन दूसरे व्यक्ति को लोन के लिए मना कर दिया या ज्यादा ब्याज दर पर लोन दिया ये फर्क सिर्फ उनकी क्रेडिट सकोर के करण है इसलिए दोस्तों ये सकोर सिर्फ एक नंबर नहीं है ये आपकी ये नमबर 300 से 900 के बीच होता है और 750 या उससे उपर का स्कोर आपके लोन के अप्रूवल को आसान बनाता है। ये स्कोर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री, आपकी कर्ज चुकाने की आदतों और आपके क्रेडिट कार्ड के उप्योग पर आधारित होता है। समझ लीजिए कि आपका सिबिल या क्रेडिट स्कोर आपकी आर्थिक विश्वसनियता का प्रमाण है। जब किसी को ये भरोसा हो कि आप समय पर अपने कर्ज चुकाते हैं, तो वह आपको आसानी से लोन देने के लिए तैयार हो जाता है। मान लीजिए, आपके पास एक क्रेडिट कार्ड है और आपने कुछ महीने तक अपने बिल्स समय पर नहीं भरे। आपकी इस छोटी सी गलती का परिणाम ये हो सकता है कि जब आपको लोन की सक्त जरूरत हो, तब आपका सिबिल या क्रेडिट स्कोर आपकी मदद न कर पाए। इसलिए हर छोटे बड़े भुकतान का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। सिबिल स्कोर कैसे बढ़ाएं? तो सवाल आता है कि सिबिल स्कोर को बढ़ाएं कैसे? कुछ छोटे छोटे कदम उठाकर आप इसे तुरंत सुधार सकते हैं। आज मैं आपके साथ पांच असरदार तरीके साज़ा करने वाला हूँ, ये तरीके न केवल आपके सिबिल स्कोर को बढ़ाएंगे बलकि आपको एक जिम्मेदार व्यक्ति बनाएंगे समय पर बिल भरना सबसे बड़ा नियाम है, अगर आप हर महीने समय पर अपना क्रेडिट कार्ड का बिल भरेंगे तो आपका स्कोर धीरे धीरे बढ़ता जाएगा चाहे वो छोटी सी राश्य हो, लेकिन उसे समय पर चुकाना आपकी वित्ति ये च्छवी को सुधारेगा ज्यादा ब्याज दर चुकानी पड़ी, इसलिए ध्यान रखें कि आपके सभी बिल्स समय पर भरे जाएं, अगर आपको लगता है कि आपके पास जितने ज्यादा क्रेडिट कार्ड होंगे उतना अच्छा है तो ये एक गलत धारणा है, जितने अधिक क्रेडिट कार्ड के को यह संकेत देता है कि अमित को तुरंत पैसे की जरूरत है और वह कई जगहों से उधार लेने की कोशिश कर रहा है यह उसके स्कोर को नुकसान पहुचा सकता है, अपने क्रेडिट कार्ड की लिमिट का केवल 30 प्रतिशत या उससे कम का उपयोग करना सबसे अच्छा होता है, इससे बैंक को यह विश्वास होता है कि आप अपने पैसे का सही तरीके से प्रबंधन कर सकते हैं, राधिका की क्रेडिट लिमिट एक लाग थी, लेकिन उसने हर मही ने उस लिमिट का 80-90 प्रतिशत इस्तेमाल किया, इससे उसकी क्रेडिट हिस्टरी पर असर पड़ा और सिबिल स्कोर घट गया, तो हमेशा अपनी लिमिट का 30 प्रतिशत या उससे कम इस्तेमाल करें, आपके किसी भी लोन का समय पर भुक्तान न केवल आपके सिबिल स्कोर को बढ़ाता है, बलकि आपको मानसिक शांती भी देता है, चाहे वो छोटा लोन हो या बड़ा, उस उसे सही समय पर चुकाना बहुत जरूरी है, मान लीजिए, मोहन ने एक परसनल लोन लिया था और वह समय पर उसे चुका रहा था, इस से उसका स्कोर उपर गया और जब उसने अपने व्यवसाय के लिए बड़ा लोन लेने की सोची तो उसे आसानी से अप्रूबल मिल गया हर 6 महीने में अपनी क्रेडिट रिपोर्ट चेक करना चाहिए ताकि कोई गलती हो तो उसे समय पर सुधारा जा सके, इससे आप अपने स्कोर की स्थिती से वाकिफ रहते हैं और भविश्य में किसी बड़े फैसले से पहले उस पर काम कर सकते हैं, रवी ने कई सालों से अप आपकी जिंदगी बदल सकते हैं और आपके वित्तिय जीवन में स्थिर्टा ला सकते हैं, इन्हें फॉलो करने से न केवल आपका सिबिल स्कोर सुधरेगा, बलकि आपको आर्थिक रूप से आत्म निर्भर बनने में मदद मिलेगी ध्यान और वित्तिय जीवन में तालमिल दोस्तों, जैसे आध्यात्मिक जीवन में ध्यान और शांती की जरूरत होती है, वैसे ही एक बहतर वित्तिय जीवन के लिए भी अनुशासन और प्लानिंग की जरूरत होती है जैसे ध्यान के माध्यम से हम मानसिक स्थिरता पाते हैं, वैसे ही फाइनेंशल डिसिप्लिन से हम आर्थिक स्थिरता पा सकते हैं. दोस्तों, उम्मीद है कि आपको आज की यह जानकारी उप्योगी लगी होगी. याद रखें, एक बहतर सीबिल स्कोर न केवल आपके आर्थिक जीवन को सुधारेगा, बलकि आपके भविश्य के सपनों को भी मजबूत बनाएगा. तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में आर्थिक स्थिरता आए, तो आज ही अपने सीबिल स्कोर पर काम करना शुरू किजिए. इसी के साथ अगर आपने अब तक Life and Divinity को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अब भी कर लें, क्योंकि ऐसे ही प्रेरणा दायक और जानकारी से भरपूर वीडियो हम नियमित रूप से आपके लिए लाते रहेंगे, तो जुड़े मेरे साथ, और बनाए रखें अपने जीव